Hello guys, welcome to my YouTube channel Sujeet Kumar Stambh classes go. आज फिर से हम नेक्स्ट वीडियो लेकर के आ गए हैं। जो वीडियो होने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि इसमें बतलाने वाला हूँ transformation, जिसमें आपको बिहार बोर्ड में पूछा जाता है क्वेश्चन कि affirmative से नेगेटिव या नेगेटिव से affirmative हम कैसे बदला जाता है, और इसका ऑप्शन दिया हुआ रहता है। क्वेश्चन दे करके ऑप्शन पूछ लेता है कि कौन सा सही उत्तर होगा। तो इसका जवाब जानने के लिए आप समझ सकते हैं कि इसको आप पढ़ लीजिएगा, साथ में एग्जाम्पल भी इसमें है। आप अगर पढ़ लीजिएगा तो आपको एक भी क्वेश्चन अगर इस तरह से अगर संबंधित अगर क्वेश्चन पूछता है तो आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो आप देख सकते हैं मित्रों कि affirmative to negative दो कॉलम बनाई गई है, इसमें affirmative लिखा हुआ है और एक तरफ नेगेटिव लिखा हुआ है, ठीक है ना। एक तरफ affirmative है और एक तरफ नेगेटिव लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं मित्रों कि affirmative जो है पॉजिटिव बाय नेगेटिव, ठीक है ना, मतलब अथी नेचर से जो होता है, प्रकृति से क्या है, पॉजिटिव है, और यह क्या है, नेचर से क्या है, नेगेटिव है, ठीक है भैया, कोई दिक्कत नहीं। इसमें नो नेगेशन मतलब नेगेटिव कुछ नहीं होना चाहिए, इसमें नेगेशन होगा मतलब नेगेटिव का कोई शब्द होना चाहिए भाई। तो नेगेटिव में भाई केवल नोट रहेगा तो केवल नहीं होता है कि केवल यह नेगेटिव है, बल्कि नोट के अलावा भी ऐसे शब्द होते हैं जो नेगेटिव सेंस देते हैं, जैसे कि नो हो गया, नोट हो गया, नेवर हो गया, नथिंग हो गया, नोबडी हो गया। ये सब अगर भी रहता है सेंटेंस में तो वह नेगेटिव ही समझा जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे जो affirmative है, no, not, never, nothing, nobody नहीं होना चाहिए affirmative में, ठीक है। अगर क्वेश्चन आपको affirmative to negative में अगर पूछ दिया है तो आपको इस तरह से चेंज करना है, इतनी कुशलतापूर्वक सावधानीपूर्वक चेंज करना है कि transformation करते हुए आपको मीनिंग में चेंज नहीं होना चाहिए। किस में चेंज नहीं होना चाहिए? मीनिंग में नहीं चेंज होना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं मित्रों कि यहाँ पे देखिए मीनिंग डज not change, यहाँ मीनिंग चेंज नहीं हुआ है। जैसे देखिए रवि लव्स ड्रिंकिंग जूस, मतलब रवि प्यार करता है ड्रिंकिंग जूस से। किससे करता है? ड्रिंकिंग जूस से प्रेम करता है। तो यहाँ पे क्या क्या दिया है, Ravi does not hate drinking juice, मतलब ड्रिंकिंग जूस से नफरत नहीं करता, मतलब प्रेम करता है। बात तो यही बात है ना, सिंपल सी बात है, मतलब मीनिंग में कोई चेंज नहीं आया है, ठीक है ना। तो ये हम बोल सकते हैं कि भाई ये affirmative to negative किया हुआ है, ठीक है, चूँकि इसका मीनिंग में चेंज नहीं आया है, मीनिंग में चेंज होना ही नहीं चाहिए, ठीक है ना। Transformation का मतलब ही होता है, जैसे transformation आप भाषा से पढ़ते हैं, नरेशन से पढ़ते हैं, सब क्या है, transformation ही है मित्रों। तो यहाँ पे देखिए question, the knife is sharp, क्या है, the knife is sharp. Knife क्या है, छुरी मतलब कैसा है, शार्प है, नुकीली है। तो the knife is not blunt, ठीक है ना, नाइफ is not blunt. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मित्रों कि यह भोथर नहीं है, मतलब कि शार्प है। भोथर नहीं है कहने का मतलब क्या हुआ कि शार्प है, तो मतलब कोई चेंज हुआ अर्थ नहीं हुआ। मतलब शार्प का यहाँ एंटोनिम्स लिख दो और यहाँ नेगेटिव लगा दो तो सेम तो सेंस तो वही हो जाएगा ना। यहाँ पे अब देखिए अगला क्वेश्चन है, इम्पॉसिबल का क्वेश्चन पूछा है। आप देखिए ना इम्पॉसिबल का, तो this is impossible, This is impossible का मतलब क्या हुआ, यह असंभव है। तो this is not possible मतलब यह संभव नहीं है, मतलब कि असंभव है, मतलब दोनों सेंस तो एक ही है ना, मतलब मीनिंग में चेंज थोड़े हो रहा है। तो हम इसको बोल सकते हैं भैया कि affirmative to negative हुआ है। देखिए affirmative to negative जो होता है तो टू टू का सो that में बदलने से भी होता है। जैसे कि अगर कोई क्वेश्चन पूछा कि Ravi is too weak to walk, Ravi इतना कमज़ोर है कि टहल नहीं सकता, तो उसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं Ravi is so weak, Ravi के इतना कमज़ोर है, इतना कमज़ोर है that he can not walk, कि वह टहल नहीं सकता। तो बात तो सेम है मित्रों। अब यहाँ पे नेगेटिव का भी सेंस आ गया है, मतलब नेगेटिव भी हो गया और सेंस वही दे रखा है। क्या यार बात है, मीनिंग वही सेम हो गया और नेगेटिव भी हो गया, मतलब तो बोल ही सकते हैं ना कि affirmative to negative एक transformation किया हुआ है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, आप ही बतलाइए, कमेंट कीजिए, आप ही बतलाइए। देखिए he is to शाई, मतलब वह इतनी शर्मीला है, वह इतना शर्मीला है, टू आस्क फॉर हेल्प, कि मतलब मदद के लिए भी नहीं पूछ सकता है, मदद के लिए भी नहीं पूछ सकता, इतना शर्मीला है। तो इसको हम अगर हमको नेगेटिव में बदलना है तो आप देखिए अपोजिट कैसे करके करना है। He is so shy, वह इतना शर्मीला है दैट कि he will not ask for help, मतलब किसी से वह नहीं पूछेगा भाई। तो बात तो वही है ना, मीनिंग में चेंज कहाँ हुआ भाई। तो इसी को तो बोलते हैं भाई कि transformation है। अब देखिए अगला जो आपके यहाँ जो रूल दिया गया है, आप देख सकते हैं मित्रों कि डबल नेगेशन, डबल नेगेशन मतलब not fail, not without, अगर हम लोग करते हैं तो इसको बोलते हैं डबल नेगेशन, ठीक है ना, double negative. He remembered her, ठीक है ना, उसने उसे याद किया, तो हम बोल सकते हैं कि he did not fail to remember her, भाई उसको याद करने में तनिक भी नहीं मतलब कि फेल हुआ, तो मतलब कि यादें किया ना, मतलब कि याद करने में तनिक भी नहीं हिचकिचाया, कहने का मतलब कि याद ही किया उसको, तो मतलब तो सेम ही है ना भाई, ठीक है। नेगेटिव तो वहाँ आ गया भाई, नेगेटिव का सेंस आ गया, लेकिन ये बात तो पॉजिटिव की ही बतला रही है। जॉय लव्ड रिया, ठीक है ना, जॉय किससे प्रेम किया भाई, रिया से प्रेम कर लिया, ठीक है ना। तो Joy was not without love for Riya, मतलब कि जॉय जो है से बिना रिया के प्रेम के रह ही नहीं सकता है, मतलब जीना जॉय जो है से बिना रिया के प्रेम के नहीं था, मतलब कि जॉय लव्ड रिया, मतलब रिया से प्रेम किया था, तभी तो भाई नहीं रह सकता उसके बिना, नहीं था, उसके बिना नहीं था भाई, तो नहीं था। तो सिंपल बात है ना या कि transformation इस तरह से है। अगला क्वेश्चन अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं एक्सरसाइज, ठीक है ना। आपको इतना सारा रूल नियम बतलाने के बाद आपको पता चल गया होगा, ठीक है ना, कि एक्सरसाइज क्या होती है, ठीक है। तो इसमें जो है से एक और नियम होनी चाहिए जो डिग्री वाला नियम था, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैं बता दूं, यहाँ पे PDF में नहीं तैयार हुई है तो मैं
यहाँ पे आप देख सकते हैं मित्रों कि पॉजिटिव डिग्री है,
Not plus अगर कंपैरेटिव कर देते हैं तो transformation बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। जैसे कि पॉजिटिव डिग्री में होता है कि Ankit is as great as Shyam, ठीक है ना, Ankit is as great as Shyam, मतलब अंकित उतना ही महान है जितना कि महान है श्याम है। तो Shyam is not greater than Ankit भाई, तो Shyam is not greater than Ankit, मतलब श्याम उतना महान नहीं है जितना कि अंकित है, मतलब श्याम is not greater भाई, श्याम महान नहीं है then अंकित, अंकित से महान नहीं है भैया ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप नेगेटिव भी हुआ और अर्थ भी चेंज नहीं हुआ, ठीक है ना। यहाँ पे कंपैरेटिव बराबर लिख सकते हैं not plus positive, मतलब कि Birbal is wiser than Akbar, तो हम बोल सकते हैं कि Akbar is not so wise as Birbal, ठीक है कि ना, Akbar is not so wise as per Birbal. अगर हम पॉजिटिव डिग्री को अगर हम नेगेटिव देते हैं तो वहाँ पे हम सो एज का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम पॉजिटिव डिग्री को अगर हम पॉजिटिव में ही रखते हैं तो एज एज का इस्तेमाल करते हैं भाई, जो यहाँ एज एज का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है ना। तो अर्थ वही है, कोई नहीं बदला है, ठीक है ना। अगर सुपरलेटिव डिग्री का ही अगर बदलना है नो प्लस पॉजिटिव में, तो आप देख सकते हैं मित्रों क्या स्थिति है। तो जो सुपरलेटिव डिग्री है ना, आप देख सकते हैं कि नो प्लस पॉजिटिव डिग्री कर देंगे तो सुपरलेटिव डिग्री का भी transformation हो जाएगा। जैसे Bharat was the strongest king in India, king in India, इसको अगर आपको करना है क्या नेगेटिव बदलना है, तो क्या करना पड़ेगा, no other king was as strong as Bharat in India. तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा। मैं अब एक्सरसाइज के लिए भी क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, ठीक है ना, तो आप बनाना ना भूलेंगे। ये जो एक्सरसाइज मैं आपको दिया हूँ इसको आप बना करके कमेंट कीजिएगा क्या सही उत्तर होगा, ठीक है ना। It is a difficult task, he was richer than Roy, he is too young to drive a car, he saw her in the cafe. तो इस तरह से आप इसको बना करके कमेंट कीजिएगा, ठीक है। Thank you for watching video. अगर अच्छा लगता है तो अन्य दोस्तों के पास शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास, अपने रिलेशनशिप वाले के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है। Thank you for.